भारत के संविधान में इनको अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब के रूप में दर्जा दिया जाए, जितने भी आदिवासी समुदाय हैं इनको। तो शेड्यूल्ड ट्राइब के रूप में दर्जा देने का अधिकार किसका है? डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग? उम्मीद कर सकते हैं स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे। तो आज बात करने वाले हैं आदिवासी समुदायों के बारे में जिनको भारत के जो संविधान है उसमें अनुसूचित जनजाति के रूप में संबोधित किया गया है, उनके बारे में बात करेंगे। और भारत में कुछ महत्वपूर्ण जो ट्राइब्स हैं, जो जनजातियां हैं, उनके बारे में जानेंगे और उससे रिलेटेड जो लीडर्स हुए जिन्होंने भारत की स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया और अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए, इस देश के लिए अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ाइयाँ लड़ी, उनके बारे में जानेंगे। और ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है एग्जाम्स के रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं उसके लिए भी। एग्जाम्स में आप देखेंगे कई प्रकार के ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं एसएससी में, ssc cgl रहे या CHSL रहे या MTS रहे, या इससे अलावा यदि आप NDA का पेपर देते हैं या CDS का, तो इन सब एग्जाम्स में इस टाइप के क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो इसलिए इनके बारे में ज़रूर जानेंगे और इनके जो लीडर्स हैं उनके बारे में क्या क्या चीज़ें हैं उन सब चीज़ों के बारे में भी जानेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग यहाँ पर इस मूवी से, RRR। इसमें दो कैरेक्टर्स हैं। इन दो कैरेक्टर्स के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं कि जिसका रोल रामचरण ने किया है वे रियल में थे, उनका नाम था Alluri sitaram raju. वे किस समुदाय के थे? वे थे रंपा ट्राइब से। रंपा ट्राइब से बिलोंग करते थे आंध्र प्रदेश में। और 1922 में इन्होंने रंपा रिवोल्ट की शुरुआत की। तो रंपा ट्राइब के रिवोल्ट में इन्होंने यहाँ पर लीड किया, लोगों को इकट्ठा किया और अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया। ऐसे ही दूसरे थे, दूसरे जिसका रोल यहाँ पर जूनियर NTR ने किया है, कोमारम भीम, जो कि गोंड ट्राइब से आते हैं। इस समय ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के इलाके में ज़्यादा पाए जाते हैं। तो गोंड ट्राइब से आते हैं कोमारम भीम। इन्होंने भी गोंड ट्राइब के साथ मिल करके यहाँ पर रिवोल्ट किया था अंग्रेजों के विरुद्ध। अब ये रिवोल्ट क्यों होते हैं, सबसे पहले इसके बारे में जान लेते हैं। तो जब अंग्रेज आए, ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग आए, इन्होंने जब धीरे धीरे प्लासी का युद्ध हुआ या बक्सर का युद्ध हुआ, इन सभी लड़ाइयों को जीता और फिर जब कब्जा कर लिए यहाँ पर बंगाल, मद्रास और इन सब प्रेसिडेंसी इलाकों को स्थापना किए और फिर उन पर रूल शुरू किया, तो यहाँ पर क्या हुआ, जो आदिवासी समुदाय थे ये सब इन सभी चीज़ों से, इन सब मामलों से अलग थलग रहते थे, ठीक, जंगलों में रहते थे आराम से। लेकिन यहाँ पर जब इन पर भी अपने नियम कानून लगाने लगे अंग्रेज कि आप पर भी अप्लाई होंगे, आप भी टैक्स देंगे, ठीक, और आपको जंगल में जाने से या शिकार करने से या अन्य चीज़ों से, पेड़ों को काटने से, इन सब चीज़ों पर रोक लगाने लगे। तो जैसे जैसे कानून ये सब आने लगे, इनकी जो स्वतंत्रता थी आदिवासी समुदायों की, ये भंग होने लगी। और जो ज़मींदार थे उस समय, ज़मींदारी प्रथा कई जगह लागू हुई, तो जो ज़मींदार थे और जो साहूकार थे, जो इनको हाई इंटरेस्ट पर, बहुत ही ज़्यादा सूद पर इनको कर्ज देते थे ज़रूरत में, तो उस कर्ज की वजह से जब ये लौटा नहीं पाते थे या जैसे भी इनकी जो ज़मीनें हैं उनको हड़प लेते थे एक प्रकार से, क्योंकि उनका एक प्रकार से संपन्न थे और जो दबदबा था वो था, तो इसलिए इनकी ज़मीनें हड़पने लगे।
और जो अंग्रेज थे वे भी एक प्रकार से उनमें साथ ही थे। तो जमींदार, साहूकार, अंग्रेज, इन सभी चीज़ों लोगों से परेशान होकर के इन्होंने यहाँ पर आंदोलन शुरू किया। तो ऐसे और लीडर हुए जैसे कि बिरसा मुंडा, मुंडा ट्राइब से बिलोंग करते हैं। तो बिरसा मुंडा जी जो थे, इनका जन्म हुआ था 15 नवंबर 1875 में और ये मृत्यु हुई थी 6 जून 1900 में। ठीक, तो ये लगभग 25 वर्ष देख रहे होंगे, तो 25 वर्ष तक का जीवन काल रहा। लेकिन इस 25 वर्ष के छोटे से उम्र में भी इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ कई लड़ाइयाँ लड़ी। 1894 में जो Munda revolt हुआ, इसको इन्होंने लीड किया था, लोगों को इकट्ठा किया, इन सब चीज़ों के बारे में जागरूक किया कि क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, कैसे इनकी ज़मीनों को लिया जा रहा है धोखे से और कैसे टैक्स लगाया जा रहा है, और भी जितने चीज़ें थे जो इनके जंगल के अधिकार थे उनको छीना जा रहा है। तो इन सब चीज़ों के बारे में बताया और लोगों को इकट्ठा करके और लड़ाइयाँ लड़ी। इनके पास क्या रहते थे, जितने भी आदिवासी यहाँ पर रिवोल्ट हुए उनमें ये अंग्रेज़ों के पास देखेंगे एक तरफ बंदूकें हैं, आधुनिक हथियार हैं, जबकि आदिवासियों के पास अपने जो पुराने हथियार थे, तीर धनुष हुए, चाहे भाले हुए, चाहे जितने भी हथियार हुए, तलवार हुए, उन सभी चीज़ों से लड़े। लेकिन इन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी और कई सालों तक चली लड़ाइयाँ। ऐसे चलती थी कि गुरिल्ला वारफेयर जिसको कहते हैं कि छोटे छोटे ग्रुप्स में बंटकर लड़ाई करना, तो ऐसे भी होते थे। तो इस टाइप से लड़ाइयाँ लड़ी और अंततः इनको फिर पकड़ लिया गया। ऐसे ही ये भी थे, इनको भी पकड़ लिया गया, Alluri sitaram raju, और फिर इनको मार दिया गया, फांसी लगा दिया गया किसी को, ताकि लोगों के अंदर एक डर रहे कि दोबारा रिवोल्ट ना हो इस तरह का, अंग्रेज़ों के खिलाफ दोबारा कोई खड़ा ना हो। लेकिन फिर भी होनी को कौन टाल सकता है, आप देखते हैं। जन्म है 15 नवंबर 1875। अब इससे रिलेटेड एक और चीज़ जान जाते हैं कि इनका जो जन्म है 15 नवंबर 2021 में ये घोषणा किया गया प्रधानमंत्री द्वारा कि जनजातीय गौरव दिवस है ना, इस डेट को मनाया जाएगा। 15 नवंबर को हर साल क्या मनाया जाएगा, जनजातीय गौरव दिवस। इसको आपको नोट करना है, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। इसके अलावा यहाँ पर मुंडा ट्राइब कहाँ मिलती है सबसे ज़्यादा, झारखंड में, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, सबसे ज़्यादा झारखंड में। तो मुंडा ट्राइब सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है। आगे बढ़ते हैं और फिर यहाँ पर आता है भील जनजाति। भील जनजाति क्या होते हैं, तो भीलों के बारे में यहाँ जान जाते हैं। भारत का सबसे बड़ा जनजातीय समूह है। यह कहाँ पाए जाते हैं, मध्य प्रदेश, गुजरात, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, राजस्थान। यानी कि पूरे देश में देखा जाए जनसंख्या की दृष्टि से सबसे ज़्यादा भीलों की जनसंख्या है। ठीक, ऐसी जनजाति जो सबसे ज़्यादा वो भारत में भील हैं, ये भी एग्जाम में आया है, इसको आपको जरूर नोट करना है। और इनको भारत का बहादुर धनुष पुरुष भी कहा जाता है।
इसी से रिलेटेड एक चीज़ और देखते हैं यहाँ पे, तो मुंडा जनजाति के लीड करने वाले जो बिरसा मुंडा थे, इनको धरती आबा यानी कि फादर ऑफ अर्थ यानी कि धरती के पिता के रूप में यहाँ पर माना जाता है। आदिवासी लोग जो समुदाय हैं वो इनकी इस नाम से पुकारते हैं और इनकी पूजा करते हैं, क्योंकि इन्होंने उनकी स्वतंत्रता के लिए उनके लिए लड़ाइयाँ लड़ी। ऐसे ही आगे हैं भील जनजाति में, तो भील जनजाति में जो लीडर हुए हुए थे भोमट भील मूवमेंट को लीड करने वाले मोतीलाल तेजावत। मोतीलाल तेजावत, ये आपको नाम याद रखना है। भील मूवमेंट को लीड करने वाले जो थे वे थे मोतीलाल तेजावत। ये भी एग्जाम में कई बार आया है, तो इसको आपको नोट करना है। और ये जो भील जनजाति के लोग होते हैं बहुत ही अच्छे से तीरंदाजी जानते हैं, ठीक है, तो निशाना जो है इनका बहुत तेज होता है, इसलिए इनको कहा जाता है भारत का बहादुर धनुष पुरुष। भारत का बहादुर धनुष पुरुष कहा जाता है, क्योंकि ये तीर धनुष चलाने में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर तेज होते हैं, यहाँ पर टैलेंटेड होते हैं। तो आगे समझते हैं, अब है संथाल जनजाति। संथाल जनजाति कहाँ पाई जाती है? संथाल जनजाति पाई जाती है झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और बिहार के क्षेत्रों में ज़्यादा पाई जाती है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर झारखंड में पाई जाती है, फिर पश्चिम बंगाल, फिर उड़ीसा, फिर बिहार। अब इसमें देखेंगे संथाल रिवोल्ट भी हुआ है, ये भी किसके खिलाफ हुआ? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग थे उनके खिलाफ हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हुआ। और इसके जो लीडर थे दो भाई थे, सिद्धू और कान्हू मुर्मू। अब मुर्मू से आपको याद आएगा कि भारत के जो प्रेसिडेंट हैं, भारत के जो प्रेसिडेंट हैं श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी, उनके नाम में भी क्या आ रहा है? मुर्मू। तो वो किस ट्राइब से हैं ये आपको याद रखना है, संथाल जनजाति से, संथाल ट्राइब से हैं। याद रहेगा। कहाँ पाई जाती सबसे ज़्यादा? झारखंड में, पश्चिम बंगाल में, उड़ीसा और बिहार में। और इनके में जो लीडर्स रहे हैं संथाल रिवोल्ट के, सिद्धू और कान्हू मुर्मू, और इसके साथ और भी इन्हीं के समाज के कुछ लोग थे और उन्होंने मिल करके अंग्रेजों के खिलाफ रिवोल्ट किया। आगे करंट न्यूज में चल रहा है मणिपुर। मणिपुर में जो वायलेंस हो रहा है, आपसी झगड़े हो रहे हैं, वे इस समय न्यूज में है और उसमें से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, क्योंकि जो क्वेश्चंस है current affairs को वे ऐसे ही आते हैं कि जो ट्राइब्स हैं किनके किनके बीच लड़ाइयाँ हो रही हैं, तो उसी में से पूछ लेगा कि मणिपुर में कौन कौन सी ट्राइब पाई जाती है या उसके आसपास के इलाकों में कौन सी ट्राइब पाई जाती है, तो ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है। इसलिए मैती ट्राइब कहाँ पाई जाती है? मणिपुर में, यहाँ पर हमने लिखा है। और कुकी ट्राइब मणिपुर में और मिजोरम में, मणिपुर के इलाके में पाई जाती है और मिजोरम में भी कुछ पार्ट्स। नागा ट्राइब नागालैंड और मणिपुर में पाए जाते हैं। तो नागा से ही, शब्द से ही लग रहा है, नागा मतलब नागालैंड में पाए जाएंगे ज़्यादा और मणिपुर में, ठीक, क्योंकि ये इलाके सटे हुए हैं जो भारत के उत्तर पूर्वी राज्य हैं, ये आपको याद रखना है। भारत के संविधान में इनको अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब के रूप में दर्जा दिया जाए, जितने भी आदिवासी समुदाय हैं इनको। तो शेड्यूल्ड ट्राइब के रूप में दर्जा देने का अधिकार किसका है? तो अनुच्छेद आर्टिकल 342 342, ये आपको याद रखना है। इसके अनुसार जो भारत की प्रेसिडेंट होंगी, भारत के जो राष्ट्रपति होंगे या होंगी, वही इसको दर्जा दे सकती है कि कौन से जो आदिवासी समुदाय हैं, कौन सी जो जनजाति है वो शेड्यूल्ड ट्राइब में आएगी। ठीक, तो ये आपको याद रखना है कि आर्टिकल 342 कहता है कि प्रेसिडेंट के पास ये पावर है कि किसको वो एसटी में रखेंगे, शेड्यूल्ड ट्राइब में रखेंगे या किसको नहीं रखेंगे। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ये महत्वपूर्ण पॉइंट थे। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस है आपके पास, इनको सॉल्व करके कमेंट करके बताइए कौन सा आंसर होगा। ठीक, इसको देखते ही आप जान जाएंगे कौन कौन से यहाँ पर आंसर होंगे, क्योंकि इन सभी चीज़ों के बारे में हमने यहाँ पर बता दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind.